Welcome back. आज का topic company creation, alteration, delete करना इन Tally Prime. आप Tally Prime में अपना कंपनी कैसे क्रिएट करेंगे, Alteration कैसे करेंगे, डिलीट कैसे करेंगे, आज हम वो सीखेंगे। अभी तक हमने नेविगेशन इन Tally Prime सीख चुके थे लास्ट सेशन के अंदर। आज हम उसको आगे कंटिन्यू करेंगे और कंपनी कैसे क्रिएट करेंगे टैली के अंदर वो समझते हैं। इसके लिए आप Tally Prime ओपन करिए और फर्स्ट आज जब आप Tally Prime को ओपन करेंगे तो आपको इस तरह का यहाँ पर ऑप्शन आएगा। This is a select company area. यहाँ पे आपको सेलेक्ट करनी है कंपनी कोई सी भी। तो फर्स्टली मैं आपको एक रैंडमली कोई सी भी कंपनी ओपन कर लेता हूँ, फिर हम कंपनी Creation, Alteration और बाकी सारे ऑप्शन समझेंगे। This is a one company जो कि ओपन है यहाँ पर टैली के अंदर। अब हम चाहते हैं कि हम एक नई कंपनी क्रिएट करें, हम किसी बिजनेस का अकाउंट्स मेंटेन करना चाहते हैं तो हमें उसका कंपनी का पेज क्रिएट करना पड़ता है। Tally Prime में सबसे पहले हमको कंपनी का पेज क्रिएट करना पड़ता है। अब कंपनी कैसे क्रिएट करेंगे इसके अंदर, तो यहाँ पे एक ऑप्शन आपको दिया गया है कंपनी का। This is a top menu और टॉप मेन्यू के अंदर एक कंपनी ऑप्शन है। इस कंपनी ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर create, alter, change company, shut, select company और शट कंपनी, ये चार पांच ऑप्शन मिलेंगे जो हम एक एक करके समझेंगे। क्रिएट का बटन आप यहाँ से भी यूज कर सकते थे, इसके अलावा आप यहाँ से भी यूज कर सकते हैं एफ थ्री क्लिक करके। तो यहाँ पर आपको चारों ऑप्शन मिल जाएंगे, create, alter, shut, create company. ठीक है, तो फर्स्टली मैं कंपनी पे जाता हूँ और क्रिएट का बटन यहाँ पर क्लिक करता हूँ। कंपनी का जो Creation होता है वो आपको केवल वन टाइम करना है और वन टाइम करके आप उसके अंदर ट्रांजैक्शंस, मास्टर्स वगैरह क्रिएट करते रहेंगे डेली वाइज। तो जब हम कंपनी का पेज क्रिएट करते हैं फर्स्ट टाइम, तो यहाँ पर इस तरह का आपको स्क्रीन शो होता है। यहाँ पे कंपनी का path, this is a default path जहाँ पर डेटा सेव होगा हमारा, C user public Tally E R P nine data. This is a E R P नाम is a folder name, not a E R P software. This is a E R P folder where the data is a save. Okay, तो हम यहाँ पर कंपनी का नाम चेंज लिखते हैं। यहाँ पर सबसे पहले लाइक हम एक कंपनी बनाते हैं जैसे राधिका फैशन प्राइवेट लिमिटेड, ये हमने कंपनी का यहाँ पे नाम लिखा। एंटर प्रेस करेंगे आप नीचे आने के लिए, इसको इस लाइन से नेक्स्ट लाइन पे जाने के लिए आपको एंटर प्रेस करना है। देन यहाँ पर मेलिंग नेम आएगा। What is the mailing name? Mailing name वही होता है जैसे कोई शॉर्ट नेम, या फिर आप कोई मेल के, मान लें आपकी कंपनी का नाम बड़ा है और आप उसको कोई शॉर्ट में दिखाना चाहते हैं तो आप यहाँ पे उसका नाम लिख सकते हैं। यहाँ पर एड्रेस, एड्रेस में आपको कंपनी कहाँ पर है वो आप यहाँ पे लिख सकते हैं, डी छप्पन eighty feet road. Second line भी आप यूज कर सकते हैं, महेश नगर। थर्ड लाइन भी आप यूज कर सकते हैं, जितना आप चाहें यूज कर सकते हैं। फिर देन एंटर. जब आप खाली लाइन से आगे वाले एंटर करेंगे तो एड्रेस ख़त्म हो जाएगा और आप एक स्टेट वाले कॉलम में आ जाएंगे। यहाँ से आपको स्टेट को यूज करना है। स्टेट के लिए यहाँ पे एक लिस्ट आएगा आपके सामने और इस लिस्ट में से आप आर प्रेस कर दीजिए। जैसे आप आर प्रेस करेंगे तो राजस्थान को पिक कर लिया जाएगा, या फिर आपको चंडीगढ़ करना चाहते हैं तो सी दबा दीजिए, बिहार करना चाहते हैं तो बी दबा दीजिए। उस तरह से आप यहाँ पे इसको सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे राजस्थान सेलेक्ट करा, एंटर प्रेस किया। कम कंट्री जो है वो इंडिया है और ऑटोमेटिकली डिफ़ॉल्ट वहाँ पर आती है। फिर भी अगर मैं चेंज करना चाहता हूँ तो कर सकता हूँ। पिन कोड नंबर, हमारे एरिया का pin code number, that means उस कंपनी जहाँ पर सिचुएटेड है उस एरिया का pin number. Telephone number, company का कोई टेलीफोन नंबर हो तो आप यहाँ पे फीड कर सकते हैं। मोबाइल नंबर, कंपनी का मोबाइल नंबर, ऑथेंटिक पर्सन का मोबाइल नंबर, क्योंकि ये जो इन्फॉर्मेशन है वो डेटा में सेव होती है। जब आप इनवॉइस वगैरह कुछ प्रिंट करते हैं तो पूरा इन्फॉर्मेशन वहाँ पे जाता है। तो यहाँ पे वो ऑथेंटिक नंबर जो इस कंपनी के लिए रेस्पॉन्सिबल पर्सन है। फैक्स नंबर, अगर कंपनी में फैक्स नंबर है तो आप यहाँ से लिख सकते हैं। ईमेल एड्रेस, कंपनी का ईमेल एड्रेस यहाँ पे आपको टाइप करना है। यहाँ पे हमने कंपनी का ईमेल एड्रेस टाइप कर दिया। उसके बाद कंपनी का वेबसाइट एड्रेस, आपको कंपनी का वेबसाइट एड्रेस यहाँ पे एंटर करना होता है, जिससे कि इनवॉइस वगैरह के अंदर आपका ईमेल एड्रेस के साथ साथ आपका वेबसाइट का एड्रेस भी जा सके। ओके, तो यहाँ पे एंटर करने के बाद आप देखेंगे अब आपके पास पूछा दिया फाइनेंशियल ईयर, तो आपका फाइनेंशियल ईयर कौन सा है अभी? अभी हमारा फाइनेंशियल ईयर चल रहा है 1 अप्रैल 2021 से लेके 31 मार्च 2022 तक का। तो डिफ़ॉल्टली जैसे ही ईयर चेंज होता है वो अपने आप टैली पिक कर लेता है फाइनेंशियल ईयर अभी कौन सा है, 1 अप्रैल 2021। उस साल के अंदर आपने अपनी कंपनी कब स्टार्ट करी, अब ऐसा तो है नहीं कि कोई कंप सभी जने एक तारीख से स्टार्ट करेंगे अपना बिजनेस, नया व्यवसाय। कोई भी कभी भी अपना व्यवसाय, अपना बिजनेस स्टार्ट कर सकता है। जिस दिन वो अपने व्यवसाय बिजनेस को स्टार्ट करता है वो डेट आपको यहाँ पे डालनी है। मान लेते हैं कि आज हमने हमारा कोई कंपनी का स्टार्ट करा है तो हम यहाँ पे एक जून डालेंगे। तो मैंने वन डैश सिक्स करा तो यहाँ पे वन जून डेट आ गई है और इसको मैंने ट्वेंटी वन कर दिया। वन जून से स्टार्ट हो गया, इसका मतलब है इसके पहले की एंट्री मैं कभी नहीं कर पाऊंगा टैली के अंदर, इस कंपनी के अंदर। तो यहाँ पे वो डेट डालना है जब से आपका कंपनी स्टार्ट हुआ है। नेचुरली अगर मैं कोई दुकान खोलता हूँ या कंपनी खोलता हूँ तो जिस दिन से खोलूँगा उस दिन से या उस दिन के आगे की डेटों में एंट्री करूँगा, पीछे की तो नेचुरली मैं भी नहीं करूँगा, तो टैली भी हमको नहीं करने देगा। तो यहाँ पे वो डेट डालना है। अब ये देखिए यहाँ पे डेट में मान लेते हैं 25 मई डालना चाह रहा था तो 25 मई भी डल जाएगी, क्योंकि मेरे पास टैली सिल्वर प्राइम जो ओरिजिनल लाइसेंस वर्जन है उसके ऊपर हम काम सिखा रहे हैं आपको। अगर आप अपना एजुकेशनल मोड के ऊपर इसको सीख रहे हैं तो यहाँ पे एक या दो तारीख आपको या इकतीस तारीख आप यहाँ पे एंटर कर सकते हैं। ओके, तो ये फंडामेंटल आपका क्लियर हो गया। हम इसको वापस से एक अप्रैल ही कर देते हैं जहाँ से आप इसको एंट्री कर सकते हैं। ठीक है, तो हमने इसको एंटर किया। बेस करेंसी सिंबल रुपीज़ होगा जो डिफ़ॉल्ट इसके अंदर सेट है, रुपए का सिंबल, और आप इसको यहाँ पे सेव कर दीजिए। जब आप एक्सेप्ट करेंगे, एक्सेप्ट करने के लिए यहाँ पे यस और नो आ रहा है। यस को आप एंटर दबा के यस बोल सकते हैं और नो को एस्केप कर सकते हैं। तो टैली के अंदर दो की सबसे इम्पोर्टेंट, एक तो एंटर वाली की जो एक्सेप्ट करता चला जाएगा चीज़ों को, और एक एस्केप की जो कि आपको कैंसिल करेगा कोई भी चीज़ करने से। तो हमने इसको नो करा, नो मतलब एस्केप, तो हम यहाँ पे ऐसा कर सकते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से आप यहाँ पे इसको एंटर करके एक्सेप्ट कर लीजिए। तो मैंने इस कंपनी को एक्सेप्ट कर लिया। तो आप यहाँ देखेंगे कंपनी क्रिएटेड सक्सेसफुली, हमारी कंपनी बनके रेडी हो गई है। इसी के साथ टैली ने हमको क्या करा कि बेसिक फीचर दे दिए। मैंने इसको नो कर दिया इसलिए कि आप जब इसको ओपन करेंगे तो डिफ़ॉल्टली आपको इस तरीके से दिखेगा। Tally Prime में क्या फैसिलिटी अवेलेबल हो गई है आपको कि डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स के लिए जो जो ऑप्शंस अवेलेबल्स हैं वो सब उन्होंने ऑटोमेटिकली ऑन करके दे दिए हैं। आपको एक्स्ट्रा फीचर ऑन करने का ज़रूरत नहीं है। लेकिन फिर भी अकॉर्डिंग टू योर बिजनेस और बिजनेस का नेचर, उसके अंदर आप अपना और भी ऑप्शंस यस कर सकते हैं। जैसे अभी आप देखेंगे यहाँ पे जीएसटी भी अनेबल करके दिया है टैली ने, तो हम यहाँ पर अभी जीएसटी को नो करते हैं क्योंकि अभी हम Financial Accounting सीख रहे हैं। तो अभी हमने इसको नो कर दिया, एंटर एक्सेप्ट कर दिया, तो इसमें से मेरा जीएसटी अभी क्लोज हो गया है, अभी एक्टिवेट नहीं हुआ है।
राइट। तो ये सबसे फर्स्ट थिंग कि हम यहाँ पर राधिका फैशन प्राइवेट लिमिटेड हमने कंपनी बनाई और वो कंपनी यहाँ पर नो वाउचर एंट्री और ये यहाँ पर कंपनी बन के रेडी हो चुकी है। तो हमारा पहला ऑप्शन कि कंपनी कैसे क्रिएट करते हैं टैली के अंदर वो आप सीख गए हैं। इसके लिए आपको कंपनी पे जाना है और क्रिएट वाला बटन दबाना है। यहाँ पे कंपनी का नाम, mailing name, address, state, country, pin code, mobile number, ये सारी नॉर्मल ऑप्शंस भरकर आपको फाइनेंशियल ईयर और बुक बिगनिंग्स के ऊपर ध्यान देना है। फाइनेंशियल ईयर ऑटोमेटिक चूज करेगा और बुक बिगनिंग आपको चूज करना है कंपनी कब बना था। अगर कंपनी सालों से चलती आ रही है तो आपको डिफ़ॉल्ट वन अप्रैल से ही स्टार्ट करना है, क्योंकि नए फाइनेंशियल ईयर से मैं कंपनी को स्टार्ट कर रहा हूँ। तो ये इस तरह से आप कंपनी क्रिएट कर लेते हैं। दूसरा ऑप्शन हमारे पास है अल्टर करना। बाय चांस हमने कुछ बनाया कंपनी के अंदर, कंपनी के पेज में, और हम चाहते हैं उसके मोबाइल नंबर चेंज करना, हम चाहते हैं उसका ईमेल आईडी बंद करना, चेंज करना या हटाना, वेबसाइट का एड्रेस या कंपनी का नाम या एड्रेस, एनीथिंग मोर, जो भी आप चेंज करना चाहते हैं उसका प्रोसीजर। उसके लिए आप क्या जाएंगे कंपनी पे, कंपनी पे जाके अल्टर, अल्टर पे क्लिक करेंगे तो आपको कौन सी कंपनी में चेंज करना है। चूँकि यहाँ पे दो कंपनियाँ ओपन थी, एक तो 20 नवंबर event and Radhika fashion limited, तो हमको राधिका फैशन प्राइवेट लिमिटेड में चेंज करना है, तो हमने इसको एंटर करा। अब यहाँ पे आप चेंज कर दीजिए, आपको मोबाइल नंबर चेंज करना है या फिर आपको मान लेते हैं आपको प्राइवेट लिमिटेड नहीं लगाना, राधिका फैशन करना है सिंपल, तो आपने इसको कर लिया और इसको सेव करा दिया, एक्सेप्ट हो गया। अब इसका चेंज हो गया और नाम हो गया राधिका फैशन। सिंपल आपको कंपनी में जाना है और अल्टर में जाना है और एंटर प्रेस करना है और यहाँ पे जो भी चेंज करना चाहते हैं वो कर सकते हैं, राइट। थर्ड ऑप्शन है हमारे पास कि हम कंपनी तो हमने बना ली, अब अगर हमको रोज एंट्री करना होगा तो रोज कंपनी ओपन करना पड़ेगा, ठीक है। तो कंपनी हम ओपन कैसे करेंगे, हमारे डेटाबेस में से कंपनी कैसे निकालेंगे, तो ये कहीं ना कहीं जाके सेव हो गई, तो हम इसमें करेंगे सेलेक्ट कंपनी। यहाँ पर सेलेक्ट कंपनी या फिर आप शॉर्टकट की यूज कर सकते हैं अल्टर प्लस एफ थ्री। तो मैंने यहाँ पे सेलेक्ट किया और आप देखेंगे यहाँ पे बहुत सारी कंपनियों की लिस्ट है। आप माउस से एरो की से डाउन करके जा सकते हैं, कीबोर्ड में एरो की से डाउनलोड करके जा सकते हैं नीचे की तरफ, या फिर आप माउस से स्क्रॉल करके भी जा सकते हैं। यहाँ पे बहुत सारी कंपनियां बनी हुई है, इसमें से आप किस कंपनी के ऊपर काम करना चाहते हैं वो आपको ढूंढना पड़ेगा। अल्फ़ाबेटिकल असेंडिंग ऑर्डर से जमा हुआ है ये। अगर फिर भी हमको लगता है इतनी सारी में से हम कैसे ढूंढेंगे, तो अगर आपको अपनी कंपनी का नाम याद है तो आप टाइप करने लग जाइए, जैसे प्राइम, तो मैंने टाइम करा यहाँ पे, तो प्राइम नाम से जो भी कंपनी आती ये आ गई आपके पास। तो हमने इसको ओपन किया तो ये कंपनी भी हमारे पास ओपन हो गई है।
ये कंपनी हमारे ओपन हो गई है। अब मेरे पास कंपनी जो ओपन है वो है प्राइम कंपनी जीरो वन और इसका लास्ट एंट्री 11 अक्टूबर आ रही है। तो ऐसे आप सेलेक्ट करके पुराने डेटा में से आप अपनी कंपनी को चूज कर सकते हैं, ठीक है। या फिर आपको देखिए यहाँ पर डिफ़ॉल्ट पाथ कौन सा दे रखा है, C user public Tally E R P nine data. अगर आपको लगता है कि नहीं मेरा यहाँ पर डेटा नहीं है, मेरा डेटा है डी ड्राइव में या फिर ई ड्राइव में डेटा है, वहाँ से मैं कैसे स्टार्ट करूँ, तो मैं सेलेक्ट फ्रॉम ड्राइव से जाऊँगा। सेलेक्ट फ्रॉम ड्राइव एक ऑप्शन है जिससे आप ब्राउज कर सकते हैं अपनी हार्ड डिस्क को, सी ड्राइव, डी ड्राइव वगैरह को, और आप वहाँ से जाके और यहाँ पे आप किसी भी फोल्डर में जाके और अपनी कंपनी को स्टार्ट कर सकते हैं। ये these are the three companies. यहाँ पर आप इसको एंटर दबा के प्रेस कर लीजिए तो ये कंपनी ओपन हो गई है। देखिए इट्स वेरी सिंपल कि आपको कंपनी कैसे सेलेक्ट करनी है, कंपनी पे जाना है और सेलेक्ट करना है। अब हम सीख चुके हैं क्रिएट करना, अल्टर करना और सेलेक्ट करना। लास्ट ऑप्शन है शट करना। शट मतलब शट डाउन, शॉर्टकट की control plus F three. Shut मतलब शट डाउन। अब शट डाउन मतलब यहाँ पे देखिए आप बहुत सारी कंपनियां ओपन आएगी, ओपन हो चुकी है। हम चाहते हैं कि ये कंपनियां क्लोज कर दें। आज हमारा काम कंप्लीट हो गया, यहाँ से क्लोज कर दें, नॉट ए डिलीट, क्लोज कर दें। तो क्लोज करेंगे तो हम शट करेंगे, शट करेंगे तो यहाँ पे क्लिक करेंगे या फिर कंट्रोल प्लस एफ थ्री। हमने यहाँ पे किया तो यहाँ चार कंपनियां ओपन होके दिखा रहा है आपको। तो आप किस कंपनी को बंद करना चाहते हैं, बोले मैं न्यू ट्रेंड को बंद करना चाहता हूँ, तो मैंने इसको कर दिया। तो आप देखिए यहाँ से क्लोज हो गया। फिर मैं कंट्रोल एफ थ्री प्रेस करता हूँ, शॉर्टकट की का यूज करा मैंने अब की बार, और यहाँ पर हम प्राइम को बंद करना चाहते हैं। फिर मैंने कंट्रोल एफ थ्री का यूज किया, मैं इसको बंद करना चाहता हूँ। अब मेरे पास केवल राधिका फैशन बचा हुआ है। तो ऐसे आप यहाँ पे कंपनी को शट कर सकते हैं। ओपन करने के लिए सेलेक्ट, बंद करने के लिए शट, क्रिएट करना मतलब नया बनाना, और अल्टर मतलब चेंज करना, अल्टर मतलब चेंज करना। एक और चीज़, अगर मेरे को इस कंपनी को डिलीट करना है, परमानेंट डिलीट करना है, हमेशा के लिए डिलीट करना है, तो मैं क्या प्रोसेस करूँगा, उसके लिए हमको कंपनी पे जाना है और अल्टर पे जाना है। अल्टर जहां हमने चेंज करने के लिए काम में लिया था, यहीं पे हम एक काम और कर सकते हैं, और वो काम है हमारा डिलीट करना। और डिलीट करने के लिए अल्ट प्लस डी, तो ये आपका डिलीट हो जाएगा। एंटर प्रेस करेंगे तो दोबारा पूछेगा आर यू श्योर, अगर आप कंफर्म है तो एंटर दबा दीजिए। इसका मतलब टैली ने आपको दो बार वार्निंग दी है। इसका मतलब ये हुआ कि अगर आपने अब की बार यस कर दिया तो किसी भी कारण से कंपनी वापस नहीं आ सकती है। आप कुछ भी रीजन कर लीजिए, कुछ भी वापस कोई सा भी तरीका अपना लो, कंपनी वापस से नहीं आएगी टैली के अंदर। डेटा हमेशा के लिए लॉस हो जाता है, इसमें कोई रिसाइकिल बिन में डेटा नहीं जाता, परमानेंटली लॉस हो जाता है।
ओके, तो आपको डिलीट करने से पहले या तो आप उसका बैकअप लेके रखें या उसका फोल्डर अलग से बना के रखें, नहीं तो डिलीट करने का ज़रूरत नहीं है। बहुत सारी कंपनियां हैं जो यहाँ पे रह सकती है, डेटा इतना ज़्यादा हैवी नहीं होता है इनों का, तो आप आराम से इजीली कर सकते हैं। यहाँ पे ये देखिए, यहाँ पे आप देखेंगे थ्री वन फोर थ्री फोर्टीन मतलब तीन सौ चौदह कंपनियाँ यहाँ पर अवेलेबल हैं। देखिए, तो इतना सारा डेटा अवेलेबल है, तो आप भी रख सकते हैं, नो प्रॉब्लम। बट डिलीट कर दिया तो आप वापस नहीं ला सकते हैं। ओके गाइज, तो यहाँ तक हमने सीख लिया है और आप देखेंगे कि हमने क्या-क्या सीखा, रिवाइज करते हैं। फर्स्टली कंपनी, कंपनी में create, alter, select and shut. Create मतलब बनाना, अल्टर मतलब चेंज करना या डिलीट करना, सेलेक्ट मतलब पुरानी में से चूज करना, या शट मतलब खुली को बंद करना। ओके, आई थिंक आप सब इनका प्रैक्टिस आपको समझ में आ गया होगा और आप अब इन सब का प्रैक्टिस करिए। क्रिएट कैसे करते हैं, अल्टर कैसे करते हैं, सेलेक्ट कैसे करते हैं, शट कैसे करते हैं, इनका शॉर्टकट कीज अपनी कॉपी में नोट डाउन करके रखिए, जिससे कि आपको बाद में दिक्कत नहीं आए। ओके, तो आज का सेशन हम ये क्लोज करते हैं। Thank you.